arbi ki sabzi की बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं, तो मैंने बनाई है dum arbi dhaba style, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। एक बार आप इसे खा लेंगे तो आप अरबी की इस सब्ज़ी के डेफिनेटली फ़ैन हो जाएंगे। और ये जो सब्ज़ी है बिल्कुल ढाबे वालों के तरीके से मैंने घर में बनाई है, बिल्कुल ढाबे वाला टेस्ट। 400 ग्राम मैंने अरबी को अच्छे से वॉश कर लिया पानी से और उसे छील लिया, उसका स्किन रिमूव कर दिया है। और पानी में 10 मिनट के लिए अरबी को आप भिगो के रख दीजिए, नहीं तो अरबी काली पड़ जाती है। और अरबी को केवल लंबाई में से दो टुकड़े करके आपको काटना है। पानी में से 10 मिनट बाद अरबी को निकाल के सूखे कपड़े से अच्छे से पोंछ के गरम, तेज़ गरम तेल में हमें अरबी को फ्राई करना है। ध्यान दीजिए कि जो तेल है वो बहुत तेज़ गरम होना चाहिए जब आप अरबी डालेंगे, लेकिन उसके बाद आपको अरबी को एकदम स्लो फ्लेम पर फ्राई होने देना है, पकने देना है स्लो फ्लेम पर। और जब आप ये देखेंगे कि अरबी जो है सारी ऑयल पे इस तरह से तैरने लग गई है, फ्लोट करने लग गई है, इसका मतलब कि अरबी अंदर से पक चुकी है। उसके बाद हम गैस का फ्लेम तेज़ कर देंगे और अरबी को थोड़ा सा ब्राउन कर लेंगे, सुनहरा कर लेंगे तेज़ आंच पे। सुनहरा होने के बाद अरबी को हम तेल में से निकाल के एक बोल में डाल देंगे और मैरिनेट कर देंगे, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। नमक डाला है मैंने एक चम्मच थोड़े से ऑयल के साथ और साथ में डाला आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लीजिए इस तरीके से, जिससे कि सारा मसाला अरबी पे कोट हो जाए। और अरबी को रखेंगे साइड में और ग्रेवी की तैयारी कर लेंगे। ये अरबी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, आप एक बार घर में ज़रूर बना के देखिए। अरबी पूरी अच्छे से मसाले में कोट हो गई। एक पैन में मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल के लिए हैं और आप चाहें तो सरसों का तेल ले सकते हैं। एक चम्मच मैंने उसमें डाला जीरा का, जीरा अच्छे से भुन जाएगा। उसके बाद इसमें फ्रेश कोरिएंडर धनिया की पत्ती डालेंगे और साथ ही में इसके अंदर हमने एक तेज पत्ता तोड़ के डाल दिया है दो टुकड़ों में। तेज़ पत्ता, धनिया और जीरा थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा। उसके बाद इसमें एक टमाटर एकदम बारीक कटा हुआ डालेंगे और टमाटर को भी अच्छे से पका लेंगे। टमाटर जो है ना, उसके साथ हम कुछ मसाले डालेंगे। आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी, बिल्कुल चुटकी भर हल्दी डालेंगे, आधा चम्मच kitchen king masala जिसकी रेसिपी मेरे चैनल पर है, आधा चम्मच कोरिएंडर पाउडर और वन फोर्थ टीस्पून chaat masala और थोड़ा सा वन फोर्थ टीस्पून गरम मसाला। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और ऑयल छोड़ने तक टमाटर को पका लीजिए। ये देखिए ऑयल बिल्कुल अच्छे से टमाटरों ने रिलीज़ कर दिया है और अब इस टमाटर के पेस्ट में हम एक ग्रेवी ऐड करेंगे। ग्रेवी बनाने के लिए हमने क्या किया है, आधा कप फ्रेश दही लिया है। अब ध्यान दीजिए, दही खट्टा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, ताज़ा जमा हुआ दही होना चाहिए। नहीं तो आप हंग कर्ड का इस्तेमाल करिए, रात को दही को फ्रिज में बांध कर रख दीजिए और मॉर्निंग में आप उससे सब्ज़ी बना सकते हैं। दही में हमने डाला बारीक कटा हुआ धनिया और साथ ही में हम मसाले ऐड करेंगे। और मसालों में हमने डाला सबसे पहले चॉप करा हुआ बारीक एक टेबलस्पून अदरक का। अदरक को मैंने एक टेबलस्पून बारीक चॉप करके डाला है और साथ ही में वन टेबलस्पून, एक टेबलस्पून सौंफ का डाला है फेनल सीड्स का। आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, जो कि बहुत कम तीखी होती है लेकिन सब्ज़ी का रंग बहुत अच्छा आता है इससे। साथ ही में आधी चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, कोरिएंडर पाउडर और एक चम्मच मैंने इसमें डाला ड्राई मिंट पाउडर, पुदीना पाउडर, जिसे आप आसानी से घर में बना सकते हो या अमेज़ॉन पे भी ये मिलता है। वन फोर्थ टीस्पून बिल्कुल चुटकी भर आपको इसमें डालनी है हल्दी और तीन हमने डाली बड़ी इलायची ब्लैक कार्डमम्स, छिलके समेत इसे डाल देंगे। साथ ही तीन छोटी इलायची, हरी वाली इलायची, ग्रीन कार्डमम्स भी इसमें डाल देंगे। पाँच मैंने इसके अंदर काली मिर्ची डाल दी है और आधी चम्मच हींग, असफटीरा हींग बहुत सारी डलती है arbi ki sabzi में, तभी टेस्ट अच्छा आता है। और एक बारीक कटा हुआ टमाटर, एक टमाटर बारीक काट कर इसमें मैंने डाल दिया। आधी चम्मच मैंने इसमें भुना हुआ जीरा डाला है, रोस्टेड क्यूमिन पाउडर, और आधी ही चम्मच थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है गरम मसाला। एक टेबलस्पून ड्राई फेनुग्रीक लीव्स इसमें कसूरी मेथी के मैंने डाल दिए हैं और एक डाल दिया है मैंने इसके अंदर हरी मिर्ची का। अब मसाले का पेस्ट बना लेंगे, एकदम फाइन पेस्ट हमने इसका बना लिया है और इस पेस्ट को अब हम ग्रेवी में डालकर पकाएंगे। जो मैंने आपको वन फोर्थ टीस्पून गरम मसाला बताया था, दरअसल वो chaat masala है, मुझसे लिखने में थोड़ी सी गलती हो गई थी। अब ये जो टमाटर का पेस्ट हमने बना लिया है, प्रिपेयर्ड मसाला जो हमने तैयार किया है मिक्सी में, वो सारा का सारा टमाटर के साथ मिक्स करके इसे भी हम अच्छे से पका लेंगे। अब यहाँ पे आपको तुरंत मसाला ऐड करके इसमें बहुत सारा गरम उबलता हुआ पानी डालना है। ये देखिए, थोड़ा सा मिक्सी का जार गर्म पानी से मैंने धो लिया है और इसी के साथ इसमें मैं करीब दो से तीन कप पानी डाल के मसाले को अच्छे से पकाऊंगी। दो कप देखिए मैंने गर्म पानी और थोड़ा सा पहले पानी डाल दिया, तो लगभग तीन कप पानी डाल के आपको बिल्कुल ऑयल छोड़ने तक मसाले को पकाना है। इससे होगा ये कि जितने भी मसाले हमने डाले हैं ना, वो अच्छे से फूल जाएंगे और ग्रेवी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो इसे ऐसे नहीं पकाना है, ढक कर आप इसे स्लो फ्लेम पर कंटिन्यूसली बीच बीच में चलाते जाइए और मसाले को पकाते जाइए। करीब दस मिनट लगते हैं।
अगर सब्ज़ी अच्छी बनानी है तो थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो ये देखिए तेल छूट चुका है, अच्छे से सब्ज़ी जो है वो मसाला उसका पक चुका है, ऑयल उसने रिलीज़ कर दिया है और इसमें मैंने वन फोर्थ कप फ्रेश अमूल का क्रीम डाला है। आप घर की ताज़ा मलाई भी ले सकते हैं। तीन बड़े चम्मच मैंने इसमें बारीक कटा हुआ धनिया भी डाल दिया है और ये सब्ज़ी जो है ना इतनी टेस्टी बनती है, बिल्कुल इसी तरीके से मसाले डाल के आपको बनाना है। और जैसा कि आप देख रहे हैं सब्ज़ी बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं बनेगी, आप घर में ज़रूर बना के देखिए। एक टमाटर मैंने बीज निकाल कर ऐसे बड़े टुकड़े में काट कर डाल दिया है और ये देखिए सब्ज़ी जो है ना इसके अंदर मैंने मिक्स कर दिया है मैरिनेटेड मसाला से कोट करके जो मैंने अरबी रखी थी वो भी डाल दी है। अब अरबी डालने के बाद क्या होगा कि जो ग्रेवी है ना बहुत थिक हो जाएगी। तो अरबी जिससे कि सारा मसाला पी ले, उसमें हमने एक कप गर्म पानी, उबलता हुआ पानी डाल दिया है और इसे भी ऑयल छोड़ने तक हम पका लेंगे। ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनती है कि आपके घर में बच्चे तक इस सब्ज़ी के दीवाने हो जाएंगे। दो टेबलस्पून मैंने इसमें देसी घी का डाला है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। arbi ki sabzi में घी का बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। अगर आप बटर डाल रहे हैं तो नमक कम कर दीजिए, क्योंकि बटर में ऑलरेडी नमक होता है, लेकिन बटर से भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट घी का आता है सब्ज़ी में। ये देखिए ऑयल सेपरेट हो चुका है। ये सब्ज़ी एक बार तो आप घर में ज़रूर बना के देखिए, नहीं तो आप अरबी की एक बहुत अच्छी सब्ज़ी अपनी लाइफ में मिस कर देंगे। इस रेसिपी को घर में ज़रूर ट्राई करिए। सब्ज़ी की ग्रेवी अगर थिक लगे तो उसमें गर्म पानी डालकर ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है ना उसे थोड़ा सा इम्प्रूव कर लीजिए, क्योंकि ये जो अरबी है ना वो कंटिन्यूसली है ना सब्ज़ी का जो पानी है वो सोक करती रहेगी और गाढ़ी होती जाएगी। इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल के जब सर्व करना हो उससे पहले ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है वो इम्प्रूव कर लीजिए। गर्मा गर्म जब सब्ज़ी सर्व करें तो धनिया डाल के और फ्रेश क्रीम से गार्निश करके सब्ज़ी को सर्व करिए। ये सब्ज़ी पूरी के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। गर्मा गर्म पूरी, पराठा, लच्छा पराठा के साथ आप इस सब्ज़ी को खा सकते हैं और राइस के साथ भी ये बहुत अच्छी लगती है। इस सब्ज़ी को एक बार तो कम से कम घर में ज़रूर ट्राई करके देखिए और रेसिपी अगर अच्छी लगे तो कमेंट करके आप मुझे मोटिवेट कर सकते हैं, लाइक करके मुझे मोटिवेट कर सकते हैं। और आगे आप कौन सी रेसिपी देखना चाहेंगे कमेंट बॉक्स में आप मुझे अपने सजेशंस मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। Thank you so much for watching और आप इसे प्लीज़ घर में ज़रूर बना के देखिए। Thank you, bye bye.